फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel design idea center में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में भी मैं आपको साड़ी के अंदर फॉल लगाने की एक न्यू ट्रिक शेयर कर रही हूँ। तो बहुत जल्दी हम इसके अंदर फॉल लगा सकते हो और आपको तुरपाई करने के अंदर भी कोई परेशानी या दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले फॉल लगाने के लिए हमें कुछ मेज़रमेंट लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, ये येलो कलर की फॉल है जिसको मैंने धो के प्रेस करके पहले से रख लिया था। अब हम इसको फॉल को लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, इस फॉल के अंदर हम इस तरीके से यहाँ पे सिलाई कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि इसको हम आगे से सीधा करेंगे। ये यहाँ पे देखिए थोड़ा सा तिरछा कपड़ा निकल रहा है इस फॉल का। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे हमें लेना है मेज़रमेंट, तो कितना हमें यहाँ पे फॉल लगाने के लिए स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको एक बिलांग लेना है,
यहाँ पे एक बिलांग जितना आपको गैप लेना है, ठीक है, उसके बाद स्टार्ट करना है।
हम यहाँ पे फॉल लगाना शुरू करेंगे। तो मेज़रमेंट लेने के बाद में सबसे पहले फॉल लगाते हैं। तो ये तरीका थोड़ा अलग होने वाला है और बहुत जल्दी हम इसके अंदर फॉल लगाएंगे। यहाँ पे तुरपाई करने पे भी आपको कोई भी परेशानी या दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले हम चलते हैं, तो मशीन में भी फॉल लगाएंगे, मशीन में ही फॉल लगाएंगे। तो फॉल को मैंने इस तरीके से नीचे रख लिया है और जहाँ से मार्किंग है वहाँ से मैं स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए फॉल लगा रहे हैं सबसे पहले, तो इस पे मैं सिलाई कर लेती हूँ मशीन की सहायता से। फॉल को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगा ली हूँ इसके बॉर्डर पे, ठीक।
फिर देखिए यहाँ पे सिलाई करेंगे हम इस फॉल के ऊपर, ठीक है। तो बॉर्डर को ध्यान में रखते हुए और फॉल भी हमारे नीचे नहीं दिखनी चाहिए, उस हिसाब से हम इस बॉर्डर के ऊपर चलाएंगे सिलाई मशीन और इस पे हल्के हाथ से हम सिलाई कर लेंगे पूरे फॉल के ऊपर। और नीचे वाला जो मतलब सिलाई है हम पूरी इस सिलाई मशीन से कर लेंगे, बाद में हमें यहाँ पे सिलाई करने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ पे मैंने नीचे फॉल के लगा ली है सिलाई और बहुत अच्छे से फिनिशिंग से यहाँ पे मैंने नीचे वाला जो टांका है वो लगा लिया है, सिलाई कर ली है फॉल के अंदर। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखिए अब हम इसके अंदर कोप डालेंगे और उसके बाद में करेंगे तुरपाई ऊपर वाली साइड, ठीक है। यहाँ पे मैंने मोटी सुई ली है, सबसे पहले कोप डालूंगी क्योंकि साड़ी के अंदर फॉल लगाने में फिनिशिंग आनी चाहिए। चाहे आपको 10 मिनट के अंदर आप चाहते हो कि जल्दी से फॉल भी लग जाए और उस साड़ी के अंदर फिनिशिंग भी आए, तो आपको बस यही ध्यान रखना है। सबसे पहले साड़ी को अच्छे से आपको इसके सिलाई लगा लेनी है नीचे मशीन से, ठीक है। तो फिनिशिंग आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे लगा लेंगे, तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम सुई को लेंगे, ठीक है। और फिर देखिए यहाँ पे हम करेंगे इस तरीके से हम कोप डालेंगे। कोप डालने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है सिंगल धागा का यूज़ कर रही हूँ मैं, ठीक है। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे हम कपड़े को इस तरीके से पकड़ लेंगे। कपड़े को मैंने पहले इस तरीके से सीधे साफ रख दिया है। और फिर देखिए यहाँ पे डालेंगे कोप, तो हाथ को मैं नीचे इस तरीके से रखती जाऊंगी और साड़ी को फिनिशिंग रखते हुए मैं इस तरीके से कोप डालती जाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं फिनिशिंग से इसके अंदर कोप डाल रही हूँ और उसके बाद में तुरपाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी फिनिशिंग आनी चाहिए क्योंकि ये साड़ी का फैब्रिक है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होने के कारण साड़ी का हर वक्त अलग-अलग फैब्रिक होता है। किसी का कॉटन वाली साड़ियों के अंदर तो हम जल्दी से लगा लेते हैं फॉल, बट इन साड़ियों में हम जल्दी नहीं लगा पाते। तो आपको इसी तरीके से सबसे पहले फिनिशिंग से कोप डालनी है, ठीक है। और उसके बाद में हम तुरपाई करेंगे। पूरी साड़ी के अंदर मैंने डाल ली है कोप और अब मुझे यहाँ पे फिनिशिंग से तुरपाई करने में भी बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। देख सकते हो एकदम बराबर आई है, कहीं भी कोई भी सल वगैरह नहीं आया है साड़ी के अंदर।
तो अब हम इसके अंदर करेंगे। तो देखिए तुरपाई करने के लिए यहाँ पे मैंने पतली सुई ली है और इसको मैंने धागे को एकदम सिंगल पिरो लिया है, ठीक है। अब यहाँ से हम तुरपाई कर रहे हैं तो धागे को मैं नीचे से ले रही हूँ। धागे में मैंने एक गांठ लगा ली है पहले से ही और यहाँ से हम तुरपाई करना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए सबसे पहले इस तरीके से यहाँ पे लेस पे तुरपाई कर लेते हैं फिनिशिंग से ही, और अब हम तुरपाई करेंगे इस तरीके से। तो तुरपाई आप इस तरीके से कर सकते हो। तो सबसे पहले हम इस धागे को इस तरीके से करेंगे। तारी तुरपाई देख सकते हो कितनी बारीक बारीक आई है, बहुत ही अच्छे से। और अभी हम इस तरीके से पूरी साड़ी के अंदर करेंगे तुरपाई।
सकते हो कितने अच्छे तरीके से मैंने फॉल लगाई है साड़ी के अंदर, कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है साड़ी में और एकदम सल वगैरह भी नहीं आई है बिल्कुल भी। फॉल बहुत ही अच्छे से लगी है, आप देख सकते हो कितने अच्छे से लगी है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो के।